Good evening everyone, welcome to Civil Services Study, welcome back. ये प्रैक्टिस सेट नंबर 165 है UPPCS के लिए, ठीक है। आज है 15 फरवरी 2021 जब ये टेस्ट रिकॉर्ड किया जा रहा है और आज की डेट का चौथा टेस्ट है ये। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। 2 से 3 सेकंड का टाइम मिलेगा एक प्रश्न को पढ़ने के बाद। अपना भी सोचेगा कि आंसर क्या हो सकता है। तो क्वेश्चन नंबर 1 पर आ जाइए। औरंगजेब की मृत्यु के समय मराठा नेतृत्व इनमें से किसके हाथों में था, बताइए। औरंगजेब की मृत्यु का समय क्या है? 1707। मराठा नेतृत्व था ताराबाई के हाथों में। तो औरंगजेब की मृत्यु हुई थी 3 मार्च 1707 को और 1700 में राजा राम की मृत्यु के बाद मराठा नेतृत्व ताराबाई के हाथों में आ गया। ताराबाई का समय मराठों का उत्कर्ष काल था। वह चोल राजा कौन था जिसने श्रीलंका को पूरी तरह स्वतंत्रता दी और सिंगल राजकुमार के साथ अपनी बेटी का विवाह कर दिया उसने? कौन था? कुलोतुंग प्रथम, ऑप्शन नंबर ए। तो चोल नरेश कुलोतुंग प्रथम ने श्रीलंका को पूर्ण स्वतंत्रता दी और अपनी पुत्री का विवाह जो है सिंगल राजकुमार के साथ कर दिया। पुंडवर्धन भुक्ति अवस्थित है, बताइए कहाँ पर है? पुंडवर्धन भुक्ति कहाँ पर अवस्थित है? बंगाल में। बंगाल में कहाँ पर? नॉर्थ बंगाल, उत्तरी बंगाल में। तो देखिए गुप्त शासक कुमार गुप्त प्रथम के समय में उत्तरी बंगाल में पुंडवर्धन नामक गुप्तों का एक प्रदेश था। आधुनिक बांग्लादेश के दिनाजपुर डिस्ट्रिक्ट में स्थित दामोदरपुर से उसका जो है ताम्रपत्र मिलता है जिसमें इस प्रांत का उल्लेख है। 1937 के चुनाव के पश्चात उत्तर प्रदेश में गठित मंत्रिमंडल में किसको वित्त विभाग सौंपा गया था? रिपीटेड प्रश्न है। किसको सौंपा गया था? गोविंद बल्लभ पंत, कैलाशनाथ काटजू, मोहम्मद इब्राहिम या रफ़ी अहमद किदवई? यही है रफ़ी अहमद किदवई बी। तो 1937 के पश्चात यूपी में गठित मंत्रिमंडल में रफ़ी अहमद किदवई को वित्त विभाग सौंपा गया था 1937 के चुनाव में। देश की आज़ादी से पहले की बात हो रही है। क्वेश्चन नंबर 5 पर आ जाइए। किन आंदोलनों ने महिलाओं को घर की चार दीवारी से बाहर निकाला? कहने का तात्पर्य क्या है इसका कि महिलाओं ने भी बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया होगा इनमें से किसी न किसी आंदोलन में। स्वदेशी आंदोलन में तो थी महिलाएं, होम रूल आंदोलन में देखिए इसको गृह शासन भी लिखा रहता है, गृह शासन आंदोलन, तो उसका मतलब होम रूल ही है, ठीक है। तिलक एनी बेसेंट का असहयोग आंदोलन में भी भाग लिया महिलाओं ने और 1920-22 के सविनय अवज्ञा में भी, ठीक है, सॉरी 1930 के सविनय अवज्ञा में भी।
वो नॉन कॉरपोरेशन है 1920-22 वाला। सभी है फिलहाल इसका उत्तर, मतलब असहयोग है वो। किए गए सभी आंदोलनों में महिलाओं ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। निम्नलिखित कॉलेजों में सबसे पहले किसकी स्थापना हुई? इनमें से कौन सा कॉलेज सबसे पहले बना था? Hindu college Calcutta, Delhi college, Mayo college और मोहम्मद मुस्लिम एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज, इन सबसे जो है पुराना है। तो 1817 में जो है डेविड हेयर के सहयोग से राजा राम मोहन राय ने, किसने? राजा राम मोहन राय ने कलकत्ता में हिंदू कॉलेज की स्थापना की थी। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। प्रथम महायुद्ध के दौरान कहाँ पर भारत की एक अंतरिम सरकार बनी जिसके प्रेसिडेंट थे राजा महेंद्र प्रताप? चलिए तुर्की एलिमिनेट कर देते हैं, बताइए सिंगापुर या जर्मनी? जर्मनी भी गया, बताइए सिंगापुर या अफगानिस्तान? अफगानिस्तान है इसका आंसर। तो प्रथम विश्व युद्ध के समय काबुल अफगानिस्तान में अंतरिम सरकार का गठन हुआ, इसके अध्यक्ष थे महेंद्र प्रताप। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना, दो स्टेटमेंट है यहाँ पर बताना कि इनमें से कौन सा करेक्ट है। लंदन में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के गठन के समय भारत का बादशाह अकबर था और पूर्व के देशों के साथ व्यापार करने के लिए अंग्रेजों ने एक कंपनी की स्थापना की जिसमें कुल 217 व्यापारी थे। अब इस तरह के काउंटिंग वाले प्रश्न अगर यूपीएससी में पूछा जाता है स्टेटमेंट तो वो तो गलत करेगा ही नहीं। पीसीएस की बात कुछ हो रहा है, पता चला 117 थे, लेकिन फिलहाल 217 थे, अकबर ही था है इसका आंसर। तो देखिए, पूर्व के देशों के साथ व्यापार करने के लिए अंग्रेजों ने कंपनी की स्थापना की जिनमें कुल 217 व्यापारी थे। इस कंपनी का नाम governor and company of merchant of London training into the East Indies था। बड़ा लंबा नाम था। 31 दिसंबर 1600 में ब्रिटेन की महारानी एलिजाबेथ प्रथम ने एक शाही फरमान द्वारा इस कंपनी को 15 सालों के लिए पूर्व के देशों के साथ व्यापार करने की अनुमति प्रदान कर दी और इस समय भारत का शासक मुगल सम्राट अकबर। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। शारदा अधिनियम आपको याद होगा, इसके अंतर्गत लड़कों और लड़कियों के विवाह की न्यूनतम आयु बताइए क्रमशः कितनी निर्धारित की गई। शारदा अधिनियम लड़कों के लिए विवाह की आयु थी 18 वर्ष और लड़कियों की थी 14 वर्ष, ऑप्शन नंबर बी। तो 1930 का शारदा अधिनियम कन्या की न्यूनतम आयु करता है 14 वर्ष और युवक की न्यूनतम आयु करता है 18 वर्ष। क्वेश्चन नंबर 10 पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन अलवार संत नहीं था? कौन सा इनमें अलवार संत नहीं है? तो क्या होगा? नैनार होगा।
तो पोएगई अलवार है, पूडम अलवार है, तिरुमंगई अलवार हैं, तिरुज्ञान ये नैनार संत थे। तो देखिए, उत्तरी भारत के साथ दक्षिण भारत में भी शिव पूजा का व्यापक प्रचार प्रसार था। दक्षिण भारत में शैव धर्म का प्रचार प्रसार नैनार संतों द्वारा हुआ। नैनार संतों की संख्या तिरसठ बताई गई है। इनमें प्रमुख हैं अप्पार, तिरुज्ञान, संबंदर, सुंदरमूर्ति, बागचर आदि। और बाकी जो हैं वो अलवार संत हैं जो विकल्प में दिए हैं। तिरुज्ञान था ना, तो एलिमिनेट करेंगे नैनार। क्वेश्चन नंबर ग्यारह पर आ जाइए। गौतम बुद्ध द्वारा अपने धर्म में दीक्षित किया जाने वाला अंतिम व्यक्ति निम्नलिखित में से कौन था? कौन था? सुभद। तो गौतम बुद्ध के द्वारा अपने धर्म में दीक्षित किया जाने वाला अंतिम व्यक्ति सुभद था। फिरोज तुगलक द्वारा स्थापित दार उल सफ़ा क्या था? इससे रिलेटेड प्रश्न थंबनेल में पूछा है। तो दार उल सफ़ा था एक खैराती अस्पताल। इस खैराती अस्पताल में मुफ्त में चिकित्सा दी जाती थी, रोगियों को निःशुल्क चिकित्सा और भोजन की उत्तम व्यवस्था थी। ठीक है, और फिरोज तुगलक ने कहाँ बनाया था? दिल्ली में। अब थंबनेल पर जो प्रश्न पूछा उसका आंसर क्या है? मोहम्मद, एक गलत ढूंढा ना, तो मोहम्मद बिन तुगलक गलत है, क्योंकि ये फिरोज शाह तुगलक ने बनाया। निःशुल्क चिकित्सा के साथ साथ भोजन की उत्तम व्यवस्था भी थी इसमें, खैराती अस्पताल में। क्वेश्चन नंबर तेरह पर आ जाइए। भारत में चांदी का सिक्का टका जारी करने वाला कौन मध्यकालीन शासक था? चांदी का टका और तांबे का जीतल चलाने वाला इल्तुतमिश था। तो देखिए, दिल्ली की मुद्रा प्रणाली में इल्तुतमिश का शासनकाल ऐतिहासिक महत्व रखता है तथा मुद्रा प्रणाली में उसका योगदान सर्वाधिक है। वह पहला तुर्क था जिसने अरबी के सिक्के चलाए। इसने चांदी का टका और तांबे का जीतल चलाया। शिव की दक्षिणामूर्ति प्रतिमा उन्हें किस रूप में प्रदर्शित करती है? शिव की दक्षिणामूर्ति प्रतिमा बताइए उन्हें किस रूप में प्रदर्शित करती है? ध्यान मग्न में नहीं, विश्राम करते हुए नहीं, नृत्य करते हुए नहीं, शिक्षक के रूप में। तो शिव की दक्षिणा दक्षिणामूर्ति प्रतिमा उनको शिक्षक के रूप में प्रदर्शित करती है। सीधे सीधे याद रखिए, कुछ एक्सप्लेनेशन की आवश्यकता नहीं है। गायत्री मंत्र के नाम से प्रसिद्ध मंत्र सबसे पहले किस ग्रंथ में मिलता है? ऋग्वेद में। ऑप्शन नंबर सी। जादू टोना किसमें था? अथर्ववेद में। संगीत वंगीत सामवेद में। तो गायत्री मंत्र का उल्लेख सबसे पहले ऋग्वेद में मिलता है। इसकी रचना विश्वामित्र ने की थी और सूर्य देवता को समर्पित है। तो इंपॉर्टेंट है तीनों चीज़ें। गायत्री मंत्र का उल्लेख सबसे पहले कहाँ मिला? ऋग्वेद में मिला। किस देवता को समर्पित है? सूर्य देवता को समर्पित है। इसकी रचना किसने की? विश्वामित्र ने। तो पंद्रह प्रश्न थे ये, छोटी और इम्पोर्टेंट एक्सप्लेनेशन वाले। इनकी प्रैक्टिस एक बार कर लीजिएगा। धन्यवाद।